हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे गाइस। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ Eid special makeup look share करने जा रही हूँ। आशा करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए वीडियो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो में बिल्कुल ही इजी तरीके से मैंने आप लोगों को मेकअप लुक बताया है, यानी कि सिर्फ फाइव प्रोडक्ट से मैंने इस मेकअप लुक को क्रिएट किया है। कोई भी ब्रश, कोई भी फाउंडेशन, कोई भी सीरम, कोई भी मॉइस्चराइज़र नहीं है। और साथ ही साथ मैंने बिगनर्स के लिए ध्यान में रखा है ताकि आप इस लुक को कर सको। जैसा मैंने बताया, कोई भी ब्रश नहीं यूज़ किया है मैंने। और आप मेरे ब्लॉग में ज़रूर जाइएगा, गर्मियों का टाइम है, काफ़ी लॉन्ग स्टे करेगा ये मेकअप। मैंने इस मेकअप लुक को एक बजे से साढ़े चार बजे तक करके रखा हुआ है। लाइव प्रूफ आपको देखने को मिलेगा मेरे व्लॉग में। इसके बाद मेरा व्लॉग आएगा और वीडियो फुल वॉच कीजिएगा। लास्ट में मैंने पूरा अपना आउटफिट दिखाया है कि मैंने क्या पहना हुआ है। और हाँ, अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है सो प्लीज़ कर लीजिए। कभी कभी मैं आउटफिट नहीं दिखा पाती हूँ, तो आप इंस्टाग्राम पे अगर फॉलो किए रहोगे तो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो चलो ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले रहे हैं गुलाब जल, जो आपके घर में इसलिए मिल जाता है। तो मैंने इसे एक स्प्रे वाली बॉटल में डाला है। अगर आप चाहो तो कॉटन की हेल्प से अप्लाई कर सकते हो। Then हम यहाँ पे ले रहे हैं विटामिन ई का कैप्सूल, जो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, सीरम का काम करता है। इसमें हम लगा मिला रहे हैं एलोवेरा जेल, तो आप वाव का एलोवेरा जेल ले सकते हो, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इन दोनों को मिक्स करके हम अपने पूरे फेस पे कुछ देर के लिए लगा के छोड़ देंगे ताकि ये सेट हो जाए। जैसा मैंने बताया कि फाइव सिक्स प्रोडक्ट मैं यूज कर रही हूँ, तो इसलिए मैं आई पैलेट ले ली हूँ। इसी से मैं आईब्रो को फील कर रही हूँ। और गर्मियों के टाइम में ये बेस्ट ऑप्शन होता है, तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको नहीं लगाना आता इस ब्रश की हेल्प से तो आप क्या करो, आईब्रो पेंसिल भी ले सकते हो। तो मुझे ये भी ध्यान रखना था कि फाइव प्रोडक्ट लेना है प्लस ब्रश भी नहीं लेना है, तो मुझे यहाँ पर ये लेना ही पड़ा। और मेरे ध्यान से बिल्कुल उतर गया था कि ब्रश मुझे नहीं यूज करना, तो इसके लिए सॉरी। आप आईब्रो पेंसिल लगा सकते हो। और इसको मैं अच्छे से सेट कर लूँगी दोनों ही आईब्रो में लगा के। अब हम ले रहे हैं ओलिविया का पेन स्टिक, जो गर्मियों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। और आपको अपनी फेस के अकॉर्डिंग लेना है, तो यहाँ पर मैं मेरे फेस के अकॉर्डिंग ले रही हूँ। ट्वेंटी सिक्स मेरा शेड है और ये सामने स्किन टोन से काफ़ी अच्छे से जाएगा। अगर आपका इससे थोड़ी सी मतलब लाइट है स्किन तो आप ट्वेंटी फोर ले सकते हो। तो इस तरीके से मैं अपनी आई पे अप्लाई कर रही हूँ, दोनों ही आई पर अप्लाई कर लूँगी और एक फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड आउट कर लूँगी। मतलब आपको फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करना है, ब्रश का यूज नहीं करना है।
Then हम यहाँ पे ले रहे हैं एक रेड शेड। इसको मैं क्या करूँगी, एक फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड आउट करूँगी। और ध्यान रखिएगा जब भी आप कोई भी आई मेकअप करो फिंगर की हेल्प से तो उसको धीरे धीरे आराम से थोड़ा सा टाइम देते हुए आहिस्ता आहिस्ता से लगाओ, वरना वो अच्छे से नहीं लगेगा, आपको लगेगा लग ही नहीं रहा है। लेकिन टाइम दोगे तो ये ब्रश से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से फिंगर से लगता है, यानी ब्रश से उतने अच्छे से नहीं लगता जितने अच्छे से फिंगर से लगता है। इसकी पिगमेंटेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छी वाली आती है। सो अब हम यहाँ पे एक डार्क मैरून शेड ले रहे हैं, इसको भी उसी के ऊपर लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। और जैसा मैंने बताया ना, बिल्कुल लाइटली हल्के हल्के से थोड़ा सा टाइम देते हुए, है ना। तो बस अब हम यहाँ पे रोज़ गोल्ड शेड पिक कर रहे हैं और इसको भी हम उसी के ऊपर लगा लेंगे बस। और हमारा आई मेकअप बहुत ही ज़्यादा अच्छा वाला होगा। अगर आप थोड़ा सा सिमरी मतलब कि नहीं रखना चाहते हो, आपके आई पे साइन ना रहे, डार्क रखना चाहते हो तो आप मैट वाला उस तरीके से रख सकते हो। और आपको थोड़ा सा लाइट करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हो। वैसे मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ऐसे ही करना, थोड़ा सा gold shade, light gold shade वो लगा लेना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लगा रहे हैं लैक्मे का काजल, जो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन इस टाइम में ये थोड़ा सा स्मच ज़्यादा हो जाता है, यानी कि फैल जाता है। तो बजट में है सेवेंटी एट्टी रुपीज़ के हिसाब से ठीक है, उतना भी नहीं फैला है, आप ब्लॉग में देख लीजिएगा। Then हम लगा रहे हैं sketch liner. Sketch liner beginners के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि वो जेल लाइनर और लिक्विड लाइनर नहीं लगा सकते, वो फैल जाता है। तो ये आपके लिए बहुत ही ईजी तरीका है, तो आप आराम से लगा सकते हो। इसके बाद आपको क्या करना है, अच्छे से ही लगाना है, थोड़ा सा टाइम देते हुए लगाना है। और अगर आपको लाइनर लगाना नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, वो भी मैं आपको जल्दी बता दूंगी कि कैसे लगा सकते हैं। बहुत ही ईजी बीजी सा तरीका है, है ना। सो दोनों ही आई में फटाफट से हम लगा लेंगे। जब भी लाइनर लगाओ थोड़ा सा टाइम दो, आपको लगेगा हड़बड़ाहट में लगाओगे तो हड़बड़ाहट वाली चीज़ हाँ वैसी होती है, हड़बड़ा हड़बड़ा वाली जो भी बोलो आप, हड़बड़ी हड़बड़ी वाली, क्या बोल रही हूँ, हड़बड़ा हड़बड़ा वाली, सॉरी। और then इसके बाद हम वही ले रहे हैं अपना पेन स्टिक और पूरे फेस पे अप्लाई करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा लेके, इकट्ठे मत लीजिएगा, इकट्ठे लोगे तो पेन स्टिक कभी सेट नहीं होता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में लेके पूरे फेस पे, नेक पे अच्छे से लगाना है और फटाफट से लगाना है, इसको ड्राई नहीं होने देना है। मैं बताती हूँ क्यों, क्योंकि कभी कभी हो जाता है कहीं ज़्यादा कहीं कम हो जाता है, तो थोड़ी थोड़ी क्वान्टिटी में फटाफट से हाथ चलाइए। और फिर उसके बाद एक फिंगर की हेल्प से या फिर ब्यूटी ब्लेंडर, एक ही फिंगर नहीं, फिंगर की हेल्प से ब्यूटी ब्लेंडर, इससे आप सेट कर लीजिए ताकि वो अच्छे से इवन हो जाए, पूरे में फैल जाए और अच्छा सा आपका पूरा मेकअप हो जाए, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे ये पूरे स्किन में अच्छे से सेट हो चुका है। और अब हम इसके बाद ले रहे हैं कॉम्पैक्ट। कॉम्पैक्ट में आपको स्पंज मिल जा, जाता है, आप उसकी हेल्प से लगा सकते हो, लेकिन मेरी आदत हो चुकी है ब्रश से। यहाँ पर वैसे मैंने ब्रश नहीं बताया था, तो ये मतलब ऐसा नहीं है कि बिना ब्रश के चलने वाला नहीं, इसमें जो आपको स्पंज मिलता है आप उसकी हेल्प से अप्लाई कर सकते हो कॉम्पैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ब्रश से लगा ले रही हूँ।
क्योंकि मुझे थोड़ा सा इजी लगता है ब्रश से, आदत हो जाती है ना जैसे जो करते रहो। फिर यहाँ पे हम ले रहे हैं ब्लशर, थोड़ा सा लाइट ब्लशर लगाऊंगी क्योंकि हल्का सा लाइटली और मैट फिनिश देगा। यहाँ पे मैं ज़्यादा डार्क वाला ब्लशर नहीं लगा रही हूँ, बिल्कुल लाइट शेड का लगा रही हूँ। और यहाँ पे कोई भी हाइलाइटर नहीं, कुछ भी नहीं, ठीक है। तो हल्का हल्का सा ब्लशर हम लगा ले रहे हैं अपने चिक पे। और इसके बाद क्या करेंगे, ए डी एस का लिप लाइनर हम लेंगे। ए डी एस का लिप लाइनर बहुत ही ज़्यादा बजट में मिलता है, टेन रुपीज़ का मिलता है। और ऐसा भी नहीं है कि टेन रुपीज़ का है तो ख़राब है, नहीं, टेन रुपीज़ के हिसाब से बहुत अच्छा है। सो यहाँ पर हम ले रहे हैं हुडा ब्यूटी की लाइट पिंक सेट की लिपस्टिक और अपने पूरे फेस पे, फेस पे नहीं सॉरी, अपने पूरे लिप्स पर अप्लाई करेंगे। लिपस्टिक हमेशा जब भी लगाओ थोड़ा सा टाइम दे के लगाओ, जल्दी मत लगाओ लिपस्टिक, क्योंकि लिपस्टिक और आई मेकअप ही मेन होता है। अगर वो आपका ख़राब हो गया ना तो सब कुछ बेकार है, फैला फैला सा गंदा दिखेगा। तो थोड़ा सा टाइम देकर लगाओ। तो ये देखिए, ये रहा हमारा पूरा फाइनल लुक। और ड्रेस जो है मैंने लोकल मार्केट से ली थी, बहुत ही ज़्यादा पुरानी मेरी ड्रेस है। और ज्वेलरी शायद अमेज़ोन की है शायद, और ये ज्वेलरी आपको मीशो पे भी मिल जाती है, शायद मीशो की है यार, मुझे याद नहीं है। अगर मीशो की होगी तो मैं कोड दे दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा। और ये <laughs> क्या यार, मीशो की होगी तो कोड दे दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। सो गाइस, ये रहा हमारा पूरा आउटफिट। और कैसा लग रहा है आप लोगों को बताइएगा ज़रूर। अगर कोई भी कमी लगी हो तो आप ज़रूर सजेस्ट कर सकते हो। और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि मैं पूरा आउटफिट नहीं दिखा पाती हूँ तो मैं इंस्टा पे ज़रूर वीडियो बना लेती हूँ। तो अगर आप मुझे इंस्टा पे नहीं फॉलो कर रहे हो तो वहाँ फॉलो कर सकते हो। priti makeup official मेरी इंस्टाग्राम आईडी है और आप लोग ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा। और हाँ, आज वीडियो की क्वालिटी आप लोगों को उतनी अच्छी देखने को नहीं मिल रही है क्योंकि लाइटिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। आज मैंने घर की लाइटिंग यानी सी एफ एल और रॉड से ही अपना ये पूरा मेकअप लुक क्रिएट किया है। तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर <laughs> बताइएगा कैसा लगा। और हाँ, लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि जब हम आपकी रिक्वेस्ट पूरी करते हैं यार तो इतना तो बनता ही बनता है ना, तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। सो चलो मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से व्लॉग या मेकअप लुक या डी I Y के साथ। तब तक के लिए बाय।